Hello guys, welcome to the channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह। इस वीडियो में हम जानेंगे Ecology का एक टॉपिक जो है Raunkiaer's Life Forms, उसके बारे में। अ, तो Raunkiaer जो अ, हैं, इन्होंने 1934 में सारे प्लांट्स को जो है क्लासीफाई किया इन्होंने। देखिए, हर चीज़ का बेसिस होता है, मतलब किसी भी चीज़ का क्लासिफिकेशन का एक बेसिस होता है। सबसे अच्छी बात यही है कि अगर आपको क्लासिफिकेशन पसंद है तो आप चीज़ों को कैटेगराइज करना बहुत अच्छे से जानेंगे। तो इन्होंने भी क्या किया, प्लांट्स को क्लासीफाई किया। बेसिस क्या था इनके क्लासिफिकेशन का कि ग्रोथ पॉइंट, जिसे आप बड कहते हैं, वो अनफेवरेबल सीजन में प्लांट पे कहाँ पे लोकेटेड रहता है, ठीक, उसके बेसिस पे। आगे मैं आपको और डिटेल लेता हूँ तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ओके, तो अभी तो ये जानिए, Raunkiaer ने 1934 में, यहाँ पे मैंने रेफरेंस लिखा है, Raunkiaer 1934, इनका एक बुक था the life forms of plant and statistical plant geography, Oxford University Press का। इन, इनका ये जो है क्लासिफिकेशन इसमें पब्लिश हुआ था। इन्होंने सारे प्लांट्स को मेनली जो है अगर देखें तो पांच जो इम्पोर्टेंट है आपके, इसमें उन्होंने डिवाइड किया था। Phanerophytes, Chamaephytes, Hemicryptophytes, Cryptophytes या जिसे Geophytes भी कहते हैं, और लास्ट थीरोफाइट्स। एक एक के मैं आपको बताता हूँ डेफिनेशन और उसके एग्जाम्पल। Phanerophytes अगर आप देखेंगे, सबसे पहले हम चलते हैं क्लासिफिकेशन के बेसिस पे। मैंने आपको क्या बताया कि ग्रोथ पॉइंट जैसे आप बड कहते हैं वो प्लांट्स पे कहाँ पे लोकेटेड है, इसके बेसिस पे इनका ये क्लासिफिकेशन था। फेनरो का मीन्स आपको पता है, आपने लोअर Botany बहुत अच्छे से पढ़ा है। फेनरो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीन्स होता है विजिबल। ओके, विजिबल मतलब जो चीज़ हमें दिखता है। तो ग्रोथ पॉइंट अगर आप डेफिनेशन देखेंगे Phanerophytes का, तो ग्रोथ पॉइंट है जो बर्ड्स है ये अनफेवरेबल सीजन में एटलीस्ट 50 सेंटीमीटर अबव ग्राउंड लेवल होगा, ठीक है। और एग्जाम्पल में क्या आते हैं इसके, ट्रीज, बुशेस और लाइनास। कुल मिला के इसका ये कहने का मतलब है पचास ग्राउंड लेवल से, ठीक है, ग्राउंड लेवल से 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा ऊपर अगर आपके बर्ड रहते हैं, ग्रोथ पॉइंट्स रहते हैं अनफेवरेबल सीजन में। अनफेवरेबल सीजन का मतलब जैसे कोल्ड आ गया, एक्सट्रीम कोल्ड, या गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, तो बहुत से प्लांट आप देखेंगे कि वो डाई ऑफ, उसका shoot डाई ऑफ हो जाता है, ठीक। और बहुत सारे जो प्लांट्स हैं, ट्रीज देखेंगे, बुशेस जो हैं, झाड़ियाँ हैं, लाइनाज मतलब जो क्लाइंबर प्लांट है, वुडी क्लाइंबर, वो हमेशा आपको दिखेंगे कि वो ऐसे ही रहते हैं। जैसे ट्रीज़ हैं, क्या ट्रीज सूखता है? नहीं सूखता, चाहे गर्मी हो ठंडी हो, वो आपको ग्रो करता हुआ दिखाई देगा। जो तो वहाँ पे जो बर्ड्स हैं उसके, वो ग्राउंड लेवल से 50 सेंटीमीटर के ऊपर ही रहते हैं। मतलब ट्रीज इतना बड़ा होता है, बुशेस आप देखेंगे जो झाड़ियाँ हैं काफ़ी बड़ी बड़ी हैं, वो Perennial होती हैं, ठीक, मतलब एक से ज़्यादा वर्षों तक वो लाइव रहती हैं और उनका जो आ, वो है बड है वो उसी पे रहता है, ठीक, अनफेवरेबल कंडीशन में उसी पे रहेगा। तो बड का पोजीशन आप देखेंगे, इसीलिए उसको फेनरोफाइट बोलते हैं, क्योंकि वो विजिबल है, ठीक है, वो कहीं है, ट्रीज हैं, बुशेस हैं, लाइनाज है, वो आपको ऐसे ही दिखेंगे। और जब अनफेवरेबल कंडीशन में उनके बड वैसे ही रहते हैं वहाँ पे प्लांट पे, और फिर जब फेवरेबल कंडीशन आता है तब उनके बड जो है शूट बनाते हैं, फ्लावरिंग शूट या वेजिटेटिव शूट बनाते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं कैमीफाइट्स की, तो कैमी एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग है क्लोज टू द ग्राउंड, मतलब ऐसे प्लांट जिनका पेरिनेटिंग स्ट्रक्चर, मतलब जो बर्ड्स हैं वो ग्राउंड के क्लोज रहेंगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और है, growth points in unfavourable season up to about 50 centimetre above the ground level, ठीक है। ये क्या था, at least 50 centimetre above the ground में, ये 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा है, और ये कह रहा है अप टू 50 सेंटीमीटर या अबाउट 50 सेंटीमीटर, ठीक है। फेनरोगैम्स पर आप ध्यान में रखेंगे 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा वाले फेनरोफाइट्स में आते हैं और 50 सेंटीमीटर तक वाले केमीफाइट्स में आते हैं। मतलब ये ग्राउंड लेवल से लेके 50 सेंटीमीटर हाइट तक केमीफाइट्स, ऐसे प्लांट। इसमें कौन-कौन से प्लांट आते हैं आपके, पेरिनियल herbaceous प्लांट आते हैं। Perennial herbaceous प्लांट जो होंगे आप देखेंगे ग्राउंड से लगभग 50 सेंटीमीटर तक ही वो ग्रो करते हैं। और जब अनफेवरेबल कंडीशन आता है तो उनके जो बर्ड होते हैं, मतलब क्या होता है अनफेवरेबल कंडीशन में प्लांट अपना ग्रोथ थोड़ा सा सीज कर देता है, तो बर्ड उसके सीज ग्रोथ जो होता है उसका सीज्ड रहता है। तो अनफेवरेबल कंडीशन में आप कहेंगे कि बर्ड जो है वो 50 सेंटीमीटर तक ही है। वहीं अगर आप हेमी Cryptophytes की बात करेंगे, हेमी का मतलब हाफ, क्रिप्टो का मीन्स हिडन, तो यहाँ पे जो ग्रोथ पॉइंट होता है, बड होता है, वो अनफेवरेबल सीजन में ग्राउंड के नियर होगा, ठीक, हेमी क्रिप्टोफाइट, ठीक, ग्राउंड के एकदम पास में होगा। ये मिलता है आपका कॉमन डेजी में और डेंडिलियन में। मतलब ये प्लांट्स अगर आप देखेंगे तो इनके जो ग्रोथ पॉइंट होते हैं, मतलब ये भी पेरिनियल प्लांट होते हैं, लेकिन ये पूरा सूखते नहीं है, पूरा सूख नहीं जाते। ये ऊपर का जो ग्राउंड के ऊपर पार्ट निकला रहता है वो एकदम क्लोज ग्राउंड के ही रहेंगे, उनके जो बर्ड्स होते हैं वहीं पे, और फेवरेबल सीजन आता है तब वो ग्रो करते हैं। ऐसे प्लांट को हीमो हेमी क्रिप्टोफाइट बोलते हैं। अगर हम देखते हैं क्रिप्टोफाइट है जिसको जियोफाइट बोलते हैं, जियो का मीन्स अर्थ, यहाँ पे जो बर्ड्स होते हैं, ग्रोथ पॉइंट जो होते हैं वो अनफेवरेबल कंडीशन में क्या करते हैं, बिलो ग्राउंड लेवल होते हैं। जैसे किस फॉर्म में रहते हैं ये, राइजोम। जैसे कुछ कुछ प्लांट, जैसे Cryptophytes वो हैं या Geophytes वो प्लांट होते हैं जो अनफेवरेबल कंडीशन आने पे ऊपर उसका पूरा सूख जाएगा, लेकिन ज़मीन के अंदर वो है पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे, ट्यूबर, बल्ब या कॉर्म एटसेट्रा, ये सब बना के, मतलब वो क्या करते हैं, फेवरेबल कंडीशन में ग्रो करते हैं, खाना इकट्ठा करते हैं अपने रूट या स्टेम में, अंडरग्राउंड पार्ट में, और जब अनफेवरेबल कंडीशन आता है तो ऊपर से वो पूरा सूख जाएंगे, आपको ज़मीन के ऊपर कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन ज़मीन के नीचे वो ट्यूबर, राइजोम या बल्ब, कॉम के फॉर्म में रहते हैं, और नेक्स्ट सीजन जब आएगा फेवरेबल कंडीशन, तब वो वहाँ से ग्रो करके निकलेंगे। ऐसा आपको किस में मिलेगा, क्रॉकस जो प्लांट है और तुलिप के जो प्लांट्स होते हैं वैसे आपको उसमें मिले मिलेगा इन प्लांट्स में कि वो क्या कौन से हैं, Cryptophytes हैं या Geophytes हैं। मतलब अनफेवरेबल कंडीशन में ऊपर का पूरा चीज़ सूख जाएगा और नीचे वो राइजोम, ट्यूबर या बल्ब के फॉर्म में रहेंगे ज़मीन के नीचे, और जब फिर फेवरेबल कंडीशन में आएगा तब वो क्या है ये सर, वहाँ पे ग्रोथ पॉइंट रहेगा राइजोम ट्यूबर पे, इन पे ग्रोथ पॉइंट रहेगा, बड्स रहेंगे इसी पे और फिर से उसी पे नया प्लांट निकलेगा। तो ये Cryptophytes कहलाते हैं। वहीं अगर थीरोफाइट्स की हम बात करते हैं तो ये जो है एक्सट्रीम जो अनफेवरेबल कंडीशन होते हैं उसमें सीड के आ, मतलब उस पे रहते हैं, मतलब इनका ऐसा कुछ नहीं होता कि ये राइजोम ट्यूबर एटसेट्रा बनाए। थीरोफाइट्स ये जैसे मान लीजिए फेवरेबल कंडीशन आया कुछ पंद्रह बीस दिन के लिए, ये ये प्लांट क्या करेंगे, क्विकली ये जर्मिनेट करते हैं, तुरंत इनमें फ्लावर निकलता है, सीड बनेगा और ये पूरा सूख जाएंगे, ना तो ज़मीन के अंदर रहेंगे ना तो ज़मीन के बाहर रहेंगे। केवल इनका जो नेक्स्ट पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर है वो सीड के फॉर्म में रहता है, मतलब सीड ग्राउंड पे पड़ा रहेगा, जब फेवरेबल कंडीशन में आएगा फिर से सीड वो उस कुछ क्षण के लिए, मतलब पंद्रह बीस से जो एक महीने का इनको फेवरेबल टाइम मिलेगा उसमें तुरंत सीड ग्रो करके प्लांट बनाएगा, प्लांट में फ्लावर आएगा, फर्टिलाइजेशन करके सीड बनेगा, सीड के फॉर्म में फिर ये अपनी प्रोजनी वहाँ पे मतलब रख देंगे और वो पूरे पूरी तरीके से प्लांट जो है सूख जाता है। ऐसे ग्रासेस इसके एग्जाम्पल है थीरोफाइट्स के। तो अभी आपको पता चल गया होगा, थोड़ा सा मैं एक पिक्चर से मैं इस, इसे बता देता हूँ। अभी जो इसका क्लासिफिकेशन आप देखेंगे ग्राउंड लेवल होगा, ठीक है, ग्राउंड लेवल ध्यान में रखिए और 50 सेंटीमीटर का हाइट ध्यान में रखिए। जो Phanerophytes हैं, जैसे ट्रीज मैंने आपको बताया, बुशेस मैंने आपको बताया, ये 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा बड़े होंगे और ये सूखते नहीं है बिल्कुल अनफेवरेबल कंडीशन में, चाहे एक्सट्रीम कोल्ड आए या एक्सट्रीम समर आपका आए, ठीक है, उसमें ये सूखेंगे नहीं, वो वैसे के वैसे बने रहेंगे, अपना ग्रोथ सीज रखेंगे। और जब फे, फेवरेबल कंडीशन होगा इसी पे इनके स्टेम पे ही जो बर्ड रहेंगे वो, वो क्या करेंगे, नई नई शाखाएं बनाएंगे। जैसे आम का पेड़ आप देखते हैं, मैंग, मैंगीफेरा इंडिका, वो फेनरोफाइट में आता है, मतलब ट्रीज जितने भी हैं वो फेनरोफाइट्स में आते हैं। उनका आप हाइट देखेंगे पचास सेंटीमीटर से ऊपर रहेगा उनके, मतलब बर्ड का जो अगले सीजन में ग्रो करने वाली चीज़ है, बर्ड पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर जिनकी हम बात कर रहे हैं, तो ट्रीज पे है। ट्रीज आप देखेंगे फेवरेबल कंडीशन में, जैसे आम का है, आम जब स्प्रिंग सीजन आएगा तब उसमें आप देखेंगे नई नई वो निकलते हैं, ब्रांचेस निकलते हैं, वहाँ पे फिर फ्लावर होगा, फिर फ्लावर सीड वीड बन के सारी कहानी ख़त्म हो जाती है। उसके बाद फिर वो सीज कर लेगा ग्रोथ अपना, वैसे ही कि वैसे बना रहेगा। फिर जब फेवरेबल कंडीशन में आएगा तब वो धीरे धीरे बड़ा होता जाता है। तो ये जो पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर हुआ, मतलब हम बड की बात कर रहे हैं, जो बड है ये आप देखेंगे 50 सेंटीमीटर से ऊपर ही हमेशा रहेगा, बड नए नए शाखाएं बनाते हैं। वहीं कैमीफाइट जो होते हैं ये 50 सेंटीमीटर के अंदर वाले होते हैं और इनमें भी यही होता है, इनमें भी जो बड रहता है लगभग ट्रीज की ही तरीके से आ, वो सीज रहता है अनफेवरेबल कंडीशन में और फेवरेबल कंडीशन में आने पे ग्रो करते हैं। बस दोनों में क्या है, हाइट का डिफरेंस है। फेनरो में आपको क्या होता है, ये क्लियरली दिखते हैं। कैमीफाइट जो होता है ये थोड़ा सा, कैमीफाइट से मैंने आपको क्या बताया, क्लोज टू द ग्राउंड रहते हैं ये, ठीक है, क्लोज टू द ग्राउंड वाले पौधे हैं। हेमी क्रिप्टोफाइट में क्या है, ये जो होते हैं हेमी क्रिप्टोफाइट का मैंने आपको क्या बताया, ग्रोथ पॉइंट जो होता है अनफेवरेबल कंडीशन में नियर द ग्राउंड होगा, मतलब ये ज़मीन के बिल्कुल पास रहते हैं, ठीक। अनफेवरेबल कंडीशन में ऊपर का आप देखेंगे कुछ हिस्सा सूख फूक जाएगा इन प्लांट्स का, और इनका जो पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर है बिल्कुल ग्राउंड के क्लोज रहेगा। वहीं क्रिप्टोफाइट और जियोफाइट में ऐसे प्लांट ये ऊपर ग्राउंड के जस्ट ऊपर का पार्ट इनका सारा सूख जाता है और नीचे ये बल्ब, कॉर्म, राइजोम एटसेट्रा के रूप में ही रहते हैं, प्लांट यहाँ पे कुछ नहीं बचता है। वहीं थेरोफाइट्स की अगर हम बात करेंगे तो ये केवल सीड के फॉर्म में रहते हैं, यहाँ पे प्लांट का कुछ पार्ट ही नहीं बचेगा। इसमें तो प्लांट का पार्ट मैंने आपको बताया बल्ब, कॉम एटसेट्रा के फॉर्म में रहता है, पर यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं रहता, ये यहाँ पे केवल सीड ही बचा रहेगा। सीड ही अगले फेवरेबल कंडीशन में क्या करता है, नया प्लांट बनाता है। तो होप कि आपको समझ में आया होगा Raunkiaer का जो क्लासिफिकेशन है पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर के उस पे है कि पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर ग्राउंड से कितनी दूर है और किस फॉर्म में रहते हैं। यहाँ पे बर्ड आपको मिलेगा, यहाँ पे आपको बर्ड मिलेगा, यहाँ पे भी आपको बर्ड मिलेगा प्लांट पे, लेकिन यहाँ पे आपको बर्ड नहीं मिलेगा। यहाँ पे perennating structure bulb, corm, rhizome etcetera होंगे, यहाँ पे वो भी नहीं रहेगा, यहाँ पे सीड के फॉर्म में रहते हैं। तो ये था आपका Phanerophytes, Chamaephytes, hemi cryptophyte, Cryptophytes या Geophytes और थीरोफाइट्स। ग्राउंड लेवल 50 सेंटीमीटर आप ध्यान में रखेंगे, इनका डेफिनेशन, इनके एग्जाम्पल आप पढ़ लीजिएगा। अब देखते हैं बीएचयू में आए हुए, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आए हुए कुछ क्वेश्चंस के बारे में इसके बेसिस पे। देखिए पहला क्वेश्चन है, the plants which are mostly found in arid zone. ठीक है, ऐसे प्लांट जो मोस्टली पाए जाते हैं अरिड जोन्स में और have their buds completely hidden in the soil. इनके जो बर्ड्स होते हैं वो कम्प्लीटली soil में हिडन होते हैं, किस फॉर्म में?
एज बल्ब और राइजोम, उन्हें क्या बोला जाता है? तो मैंने आपको क्या बताया, इस figure में आप देखेंगे जो ग्राउंड के नीचे होते हैं उनको क्रिप्टोफाइट या जियोफाइट बोलते हैं। तो ये देखिए इसका क्या आंसर होगा, Cryptophytes. नेक्स्ट पे चलते हैं, कह रहा है in Raunkiaer's life form tuberous plants are kept in. फिर से आया, ट्यूबर क्या है, ट्यूबर पेरेनेटिंग स्ट्रक्चर है, अंडरग्राउंड पार्ट है, तो क्रिप्टो, क्रिप्टो का मीन्स हिडन, तो ऐसे किस में रखेंगे, Cryptophytes में रखेंगे। नेक्स्ट में चलते हैं, in Raunkiaer's life form the trees, tree क्या है Raunkiaer के लाइफ फॉर्म में? तो आपको पता है ट्री जो होता है पचास सेंटीमीटर से ज़्यादा बड़ा होता है, उसके बड्स उसी पे रहते हैं, स्टेम पे, फेवरेबल कंडीशन में नई नई शाखाएं बनती रहती हैं, तो ऐसे प्लांट्स को हम Phanerophytes बोलते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, कह रहा है एनुअल प्लांट्स सर्वाइविंग, देखिए एनुअल प्लांट की बात हो रही है, annual plant surviving adverse season in the form of seeds. देखिए एनुअल प्लांट है ये, आ, मतलब एक से ज़्यादा साल तक ग्रो नहीं करते, एक से ज़्यादा साल तक इन्हें ग्रो करना होगा तो कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर बनाना होगा। जैसे ये आपके Cryptophytes हुए, वो बल्ब या कॉम के फॉर्म में रहते हैं ज़मीन के नीचे, नेक्स्ट सीजन में फिर भी फिर से ग्रो करते हैं, तो वो इन्हें इसीलिए ऐसे प्लांट को पेरिनियल बोला जाता है। जहाँ जिस जिस प्लांट में बल्ब होता है, ये सब चीज़ें होती हैं, वो प्लांट आप देखेंगे वो पेरिनियल होते हैं, एनुअल नहीं होते। एनुअल प्लांट का मतलब है प्लांट का कुछ नहीं बचेगा, एक ही साल में उसका लाइफ साइकिल कंप्लीट, ठीक। तो उन्हें क्या बोला जाता है, वो किस में आएंगे, थेरोफाइट्स में आएंगे। तो ये था आपका लेक्चर Raunkiaer's Life Form पे। ये चीज़ें आप याद रखिए, phanerogam, chamaephytes, hemicryptophyte, cryptophyte, therophytes, आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। Phanerophytes आपसे कोई भी बोले समझ लीजिए ट्रीज, Chamaephytes का कोई भी आपसे बोले तो समझ लीजिए पेरिनियल हर्ब जो 50 सेंटीमीटर से नीचे हो, ठीक। Hemicryptophytes का मतलब ग्राउंड के आसपास ही रहेगा, ये, ये भी और भी छोटे होते हैं, ठीक। और क्रिप्टोफाइट का मतलब जब बल्ब, ट्यूबर, कॉम एटसेट्रा का आए तब क्रिप्टोफाइट या जियोफाइट आप बोलेंगे। थेरोफाइट में केवल आपको सीड से मतलब है, कोई भी पेरेंटिंग स्ट्रक्चर इसमें नहीं बनता है। तो ये सारे क्वेश्चन हैं मैंने आपको करवा दिए हैं। तो चलता हूँ मैं, ओके। और ये वीडियो आप देख रहे थे हमारे चैनल पे जिसका नाम है Masters of Botany. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। जब भी मैं वीडियोस डालता हूँ, अगर आपने सब्सक्राइब किया होता है तो आपके पास जाता है नोटिफिकेशन कि इस चैनल ने एक नया वीडियो डाला है, जिससे आपका कोई भी वीडियो जो है मिस नहीं होगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे प्रीवियस वीडियोस के लेक्चर हैं, वो भी देखना मत भूलिएगा। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में कोई और टॉपिक लेके। चलता हूँ मैं, thank you for watching this video.